पार्ट नुबर आठ जिसका नाम है भरत मिला जिसका अभ्यास करेंगे तो आगे हम साथ पार्ट देख गए और यहाँ पार्ट हमारे सेमिष्टर प्रथम का आखरी पार्ट है उसके बाद नौवा पार्ट हमारे दूसरे सेमिष्टर में आएगा तो आज इस अंतिक चैप्टर का आज हम अभ्यास करेंगे तो सबसे पहले हमारे पार्ट का नाम दिया गया है भरत मिला हम सब जानते हैं कि भरत राम लक्ष्मार कौन है भरत शत्रुबना ये चार भाई थे और उनकी ये चार भाई की तीन माता ये ठीन तो इसमें हम सब जानते हैं कि माता कई-कई के कारण राम और लक्ष्मार और सित्रा को वनवास मिला था वो तीनों वनवास में गये हुए थे तो उस समय भरत अपने मामा के गर पर थे शत्रुबना और दोनों जब उनको यहाँ बात का पता चरा तो तब वहाँ आकर अपनी माता की साथ बहुत ही जगडते हैं कई-कई ने अपने पुत्र के मुख में अपने पुत्र भरत को क्या मिले राजगर्दी मिले इसके काराण उन्होंने राजा दस्रत से दो वर्दान मागे है क्या कि एक तो भरत को राजगर्दी पर बिठाओ और दूसरा की राम को वनवास बेज़ू तो इस प्रकार की दो शर्टों के काराण राम को वनवास जाना पड़ा किन्तु भरत अपने भाई को बहुत ही प्रेम करता था तो जब उनको पता चला वहाँ अपनी माता के पास आकर वहाँ बहुत ही लड़ता है कि मुझे यह राजगर्दी नहीं चाहिए मुझे यह नहीं बैठना उस राजगर्दी पर मुझे तो केवल मेरा भाई राम और लक्षमाण ही चाहिए तुमने ऐसा कारिया क्यों किया त तो इस प्रकाते वहाँ अपनी माता के साथ लड़ाई करता है तो हम अब रेखेंगे कि भरत मिला तो यहाँ पार्ट में हमारी दी गई प्रस्तूती उस समय की है कि जब राम लक्षमाण और दीता बन में गए हुए है और बन में एक कुटिया बाज़कर वहाँ उस कुटि बरत को पता चलता है कि मेरा भाई उस जगव पर है बहुत सारे घांप के लोगों को लेकर राज्य के लोगों को लेकर अपने साथ राम को वापिस अपने राज्य में लेने को जाता है तो इस दरब में हमारे बाट को भरत मिला नाम दिया है यानि कि राम और भरत दो भाईयों का मिलन किस प्रकार से बंद में इस कुटिया में होता है कि बहार जाकर सबसे पहले क्या होता है बहार की स्थान का वर्णन किया गया है कि किस प्रकाल का वर्णर है राम और सिद्दा फुटिया के बहार बेढ़े हैं और उसके पास धुश्वान लेकर लक्षमण खड़ा है लक्षमण का सभव कैसा है उसके जित सभव वारा है लक्षमण तो लक्षमण राम को कई लोगों के पाउं की आवाज आती है आने की तो वह अपने भाई लक्षमन को पुछता है कि भाई लक्षमन तुम देखो और लोग आ रहे हैं हमारे निकट तो लक्षमन इधर उधर होकर देखता है और वह जोता है कि क्या भरत आ रहा है अपनी सेना को लेकर हमसे लड़ाय करने के लिए तब राम क्या होते है कि तु भरत को अभी दख जानते नहीं हो हमारा भाई ऐसा नहीं है वह लालची नहीं है और कपटी भी नहीं है वह हमसे युद्द करने के लिए नहीं आ रहा है तो लक्षमर क्या बोलता है? कि यहाँ वरत ही उसी माता का संतान है इसका कई कई का कि जिसके कारण आज हमें यहाँ बनवास भोगना पड़ता है तबी सीधा माता बोलती है कि उसमें विचारेज भरत का क्या दोश है? यहाँ पहले द्रश्च में हमें देखने को मिलता है इसके बाद दुस्तरा द्रश्च आता है कि जिसमें हमें उस प्रकर का द्रश्च देखने को मिलता है कि राम बैठने के हैं भरत आते हैं भरत की आपों से आसु बहरा हैं और वह आते ही राम के पेरों में घीर पढ़ते हैं और वह रोने लगते हैं कि भगवान राम मुझे माफ कर दीजिए मुझे इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मुझे राजगर्दी नहीं चाहिए मैं आपको लेने के लिए आया हूँ मैं और आपके सारे राज्ज के सभी लोग आपको लेने के लिए आए हैं कि आप चलिए और देखिये कि वहाँ चल कर की आपके मीना राज्ज कैसा सुना-सुना हो गया है आपको मेरे साथ चलानी पड़ेगा तो अब राम गया बोलता है कि मैं तुमसे गुसा नहीं हूँ, तुम तो मेरे दिय भाई हो लेकिन मैं इधर बलवास पुरा किये मिला, रज्य में वापस नहीं लोटूँगा क्यों क्योंकि मेरे माता पिता की आगन्या है मेरे माता पिता के वचन के कारण ही मैं इस प्रकार्टे वर्द में आया हूँ तो वर्वास पुरा करके ही मैं लोटूँगा अपने राज्य में कब तक राज्य का कारभार तुमें ही समभालना होगा तो इस प्रकार्टे बहुत भरत को समझाता है अंत में भरत माल जाता है और बोलता है कि आप मुझे अपने पाउं के खड़ाव दे लिजिये में यह सिहातन पर रखूँगा और जब तब आप मुझी आएंगे तब तब मैं पुले राज्यों का कारभार संभाल होगा अब हम देखेंगे पाण तो चड़ाम देखते हैं कि द्रश्य एक राम भाई लक्ष्मा जरा देखो तो यहाँ आवाज कहां से आ रही है तो क्या बोलते हैं राम कि लक्ष्मा देखो कि आवाज इदर से आ रही है लक्ष्मा इदर उदर देखो कर प्रभू सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे हैं क्या बोलते हैं कि ऐसा लग रहा है कि सामने से कुछ लोग आते हैं राम कुन लोग है जरा ध्यान से देखो ध्यान से देखने को कहता है लक्षम ध्यान से और यहां तो भरत है साथ ही बहुत से लोग है हमें सामदान हो जाना चाहिए शायर वे लोग लटने के लिए आ रहे है क्या बोलता है कि ध्यान से देखो देखो ये भरता रहा है उसके साथ कई लोग है हमें सच्छेत हो जाना चाहिए शायद शायद यानि की कदाची शायद यानि की कदाची यानि की संभावना है कि वह हमसे लड़े के लिए आ रहा है और दूसरा वह बहाँ पर रहते थे कुटिया कुटिया यानि की जौपडी जौपडी में रहते थे राम भसते में वाई लक्षमन तुम तो बीना बात शक करने लगते हो क्या बहता है कि राम भरत तुम तो कैसे हो कोई भी बात नहीं वीना सोची समझे कोई भी बात में शंक करते हो क्यानि की शंका शंका करने लगते हो फिर आगे इतने वर्ष साथ रहकर भी बरत को नहीं पहुचाना इतने वर्ष हम साथ रहे थे विर तुमने बरत को पहुचाना नहीं लक्षमन उत्ते जित होकर पहुचाना क्यों नहीं उसी मा का तो बेटा है जिसने वर्वाल दिलाया लक्षमन क्या खता है कि हमने पहुचाना क्यों नहीं वो ही मा का बेटा है जिसके कारण हमें मलबास मिला है तीता इसमें बेचारे भरत क्या दूशे भरत क्या गुना है उसमें लक्षमन लेजिए तब लोग इदर ही आ रहे हैं तो क्या बोलते हैं कि देखिए तब लोग इदर ही नज़ित में ही आ रहे हैं इदर हमारे दुश्चे का पहला पढ़ाव खतम होता है फिर आगे दूसरा पढ़ाव शुरू होता है जिसमें दूसरे दुश्चे में हम देखेंगे कि भरत दौड़े हुए फुट्या के निकट आते हैं यानि की नज़िदिक निकट यानि की नज़िदिक आते हैं भरत के आखो में से आसु वह रहे हैं वे राम की चर्णों में पढ़ते हैं राम भरत को उठाकर गले लगा लेते हैं वे उनकी चर्णों में गिर जाते हैं और वहाव उते गले लगा लेता हैं प परद्रोते हुए, मुझे क्षमा कीजिए प्रभू, आपको वनवास दीलाने में मेरा कोई हाथ नहीं है, मैंने माफ करी दो हैं, कि अमनी वनवास आत्वामाओ मारू कई पड़ हाथ न थी, आप मुझसे बड़े है, आप ही को राजा बनना चाहिए, क्या बोलता है, कि आप म अध्याया हुँ, आप Сब अयोध्या चलिये, हुँ तमने लेवा माठे आभयो, शूरू हुँ तमे, क्या अयोध्यामा पाच्छा, चालो, इन नगर वास्थ्यों को भी यही च्छा है, इन नगर वास्थ्यों की भी यही च्छा है, कि आप मेरे ता अपने राज्जे मैं बोलते हैं, देखो भाइय पता ना, मैं तुम्हारा प्रेम देख कर फ्रसंद नहूं वूर। 小 हूनी ऐस दे का ध्रकात क सथा रमज बकद पता कको बनवास पूरा करके ही लोड़ूंगा, मैं बनवास पूरा किये विना वापिस नहीं लोड़ूंगा एक नाखरी जो आये दे उमें से एक बोलता है कि नहीं प्रभू, आपको हमारे साथ चलना ही होगा कि प्रभू आपको मेरे साथ चलना ही होगा आपके बीना प्रजा दुखी है प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्टव्य है प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्टव्य है कर्टव्य यानि की फर्ज एक राजा का फर्ज होता है निप्रजा की सुख शांती का त्यांद रखना राम नगर जयनू इस समय माता पिता की आज्ञा का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्टवयों है नगर जयनू को क्या बोलता है राम कि इस समय मेरा सबसे बड़ा करता हुए है मेरी माता पिता की आद्मया का पालन करना है भरत मेरा भाई है जब तक मैं वर्वास पुरा करके न रखूँ तब तक भाई भरत आप सबके सुख दुख का जियान रखेंगा क्या होता है कि मैं जब तक वर्वास पूरा करके नहीं नोट हूँगा तब तब बाई भरत आपके सुख़दुपका ध्यान रखेंगा आप उसे राजा माने यहाँ मेरा आदेश है तो मैंने राजा जमान शोगे ओमारो आदेश शेल भरत कुछ सोच कर अच्छा प्रभू जैसे आपकी आग्निया पर मेरी एक विंती है उसे स्विकार करे क्या बोलता है कि जैसे प्रभू आपकी इच्छा लेकिन अंत मेरी एक यहाँ विंती है कि आप मेरा एक अंतिप्रस्ताव स्विकार करे राम बोलो क्या चाहते हो पर मुझे आप अपने पाउं की खड़ाव दे, देख खड़ाव एक ले, तो के वास हैं, लखडी की बनी, पादुका याने की चप्तर। पहले के जमाले में लोग लखडी से बनी हुए पादुका को पहन दे थे राम, खड़ाव खड़ाव क क्या करूंगे भरत। इन्हें सिहासन पर रखकर आपके लट में तक सेवक की करो राजकाश करूंगा। ये आपकी खड़ाव में सिहासन पर रखूँगा, यानि की राम के खड़ाव को सिहासन पर रख कर सारे राज्य का कालभार संबालेगा, भरत का प्रेम देखकर राम सिता और लक्षम गदगद लो जाते हैं, और खड़ाव लेकर भरत ता नगरजन राम और भरत की जय बोलते हुए विदा होते हैं, भरत का इस प्रकारते अज़्गुत प्रेम देखकर सभी गदगद हो जाते हैं, और इस प्रकारते भरत खड़ाव लेकर अपने राजिय में वापिस चला जाता है, तो हमें इस पार्ट में राम और भरत की अक्थूट प्रेम का वढ़न देखने को म यानि की दुस्ता होना फिर दुस्तरा है गोले लगाना प्यार से मिलना कि यान वे गत्रभौना प्यार से मिलना फ्यार मिलना आमें गहाना तो इस प्रकार से इस पाटके यह सारे सब्दार हैं तो आप इस सारे सब्दार को दोदो बार लिखना इस पाटके प्रश्णों को मैं अपने मोबल से फोटो क्लिक करके आपको बेज दूगी तो बहुत प्रश्ण भी आप लिख कर दयार करना ये सब्दार्ट दोदो बार होंपर्ट में लिखना और इस वीडियों के अनुत में मैं आपको इस पार की छोटी ची स्टोरी भी दिखाऊंगी वो सब भी आप देखना आपको अगले वीडियों में करेंगे गुट्मरिंगी दिया सित्रों ये सब लिखना वन का एक भाग कुटिया के बाहर राम और सीता बैठे हुए हैं पास ही धनुषबान लिए लक्षमन खड़े हैं भाई लक्षमन जरा देखो तो आवाज कहस आ रही है प्रभू सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे है कौन लोग है जरा ध्यान से देखो अरे यह तो भरत है साथ ही बहुत से लोग है हमें सावधान हो जाना चाहिए शायद वे लोग लड़ने आ रहे हैं बाई लक्षमन तुम तो बिना बात शक करने लगते हो इतने वर्ष साथ रह कर भी भरत को नहीं पहचाना पहचाना क्यों नहीं उसी मा का तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया इसमें बेचारे भरत का क्या दोश लीजिए सब लोग इधरी आ रहे हैं भरत दोड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं उनकी आँखों से आंसु बह रहे हैं वे राम के चरणों में पढ़ते हैं राम भरत को उठा कर गले लगा लेते हैं मुझे क्षमा कीजिए प्रभू आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं आप मुझसे बड़े हैं आप ही को राजा बनना चाहिए मैं आपको लेने आया हूँ आप सब अयोध्या चलिए इन नगरवासियों की भी यही इच्छा है निराशन कीजिए प्रभू भाई भरत मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसंड नहूँ किन्तु मैं माता पिता की आज्या का पालन करने वन में आया हूँ वनवास पुरा करके ही लोटूंगा नहीं प्रभू आपको हमारे साथ चलना ही होगा आपके बिना प्रजा दुखी है प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है नगर जनो इस समय माता पिता की आज्या का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है भरत मेरा भाई है जब तक मैं वनवास पुरा करके न लोटूं तब तक भाई भरत आप सब के सुख दुख का ध्यान रखेगा। आप उसे राजा माने। यह मेरा आदेश है। अच्छा, प्रभू जैसी आपकी आगया। पर मेरी एक विंती है। उसे स्विकार करे। बोलो, क्या चाहते हो। मुझे आप अपने पढ़ की खड़ाओ दे दे। खड़ाओ, खड़ाओ का क्या करोगे। इन्हें सिहासन पर रख कर आपके लोटने तक सेवक की तरह राजकाज करूँगा। भरत का प्रेम देखकर, राम, सीता और लक्षमन गदगद हो जाते हैं। राम चंद्र आगे बढ़कर भरत को गले लगाते हैं। खड़ाओ लेकर भरत तथा नगरजन, राम और भरत की जय बोलते हुए विदा होते हैं।